आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जो मंकी पॉक्स वायरस स्ट्रेन है, इसने बहुत दिक्कतें पैदा कर दी हैं, बात करेंगे। लेकिन आज हमारे टेन थाउजेंड एमसीक्यू बैच का आखिरी दिन है। कूपन कोड टेन थाउजेंड आप यूज़ करेंगे, आपको एक्स्ट्रा फाइव हंड्रेड ऑफ मिलेगा। तो today is the last day, so make the best out of it, क्योंकि फिर हम ये बैच कुछ समय के लिए बंद कर देंगे। तो कोविड नाइन्टीन से हम उभर नहीं पाए और इधर डब्ल्यू एच ओ ने ये बोला कि अब ये ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी हो गई है। नाइनटीन फिफ्टी सेवन में अफ्रीका में मिला था सबसे पहले, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, और पहला केस भी डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो में ही आया, और अब ये पाकिस्तान में मिल गया है। सबसे खतरनाक बात यह है कि पाकिस्तान में, पाकिस्तान के हेल्थ मिनिस्ट्री ने बोला है कि पहला केस MPOX वेरिएंट का मिल चुका है। एक आदमी जो कि गल्फ से आया था वो मिल गया, और सेकंड कंफर्म्ड केस है अफ्रीका के बाहर। पहला दूसरा केस जो है वो स्वीडन में मिला था। अब आपको मैं एक चीज बताता हूं क्योंकि बहुत ही ज्यादा डेंजरस है। ये पाकिस्तान को बर्बाद कर सकता है, दुनिया को बर्बाद कर सकता है। सेकेंड टाइम है, दूसरी बार, तीन साल में दूसरी बार है जो यूएन ने MPOX को एक एपिडेमिक जिसमें ग्लोबल इमरजेंसी चाहिए ये डेजिग्नेट किया है। जुलाई दो हज़ार बाईस में जब ये आउटब्रेक हुआ था तो एक लाख लोग इससे इफेक्ट हुए थे, ठीक है ना। ज़्यादातर एक गे या बाइसेक्सुअल मेंस में होता है, एक सौ सोलह देशों में, और दो सौ लोगों की जान गई थी। तो इसीलिए डब्ल्यू एच ओ ने बोला है कि बहुत ही डेंजरस है। केरल में भी तीसरा केस आया मंकी पॉक्स का। जुलाई दो हज़ार इक्कीस में बीस साल बाद अमेरिका में एक केस मिला, ठीक है ना। अब देखिए, सबसे पहले अमेरिका में जब ये मंकी पॉक्स आउटब्रेक हुआ था तो दो हज़ार तीन में हुआ था, जब सैंतालीस लोग जो है वो इफेक्ट हुए थे इस वायरस की वजह से, ठीक है। अब जूनोटिक डिजीज है, ये जानवरों से आदमियों में आया है, ठीक है ना। अब सबसे बड़ी बात डेंजरस इसलिए है क्योंकि डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो सिर्फ वहां पे साढ़े पंद्रह हजार केसेस आ चुके हैं और पांच सौ अड़तालीस डेथ्स हो चुकी है। इस, इतना कभी भी नहीं हुआ। कौन रिस्क पे है? जो पंद्रह साल से नीचे वुमेन एंड चिल्ड्रन है। दो हज़ार चौबीस में पंद्रह हजार छह सौ MPOX केस जो है वो कॉन्गो में यहाँ पे जब हुए, डिटेक्ट हुए, तो पूरी दुनिया में घंटी बज गई। आप ये देख सकते हो खतरे की घंटी इसलिए बजी है क्योंकि देखिए MPOX जो है ना वो ह्यूमन टू ह्यूमन फैलता है। It just like chicken pox, pox viridae family का आता है, और चिकन पॉक्स दुनिया की सबसे खतरनाक, सबसे बेकार बीमारी है। स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन काम करती है, बट नाइनटीन एटीज़ में दुनिया स्मॉल पॉक्स फ्री हो गई, तो अब इसकी वैक्सीन ज़्यादा है नहीं। हालांकि अगर आप स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन लगवा लें तो MPOX में पचासी परसेंट आपको प्रोटेक्शन मिल जाएगी, बट वो वैक्सीन अब है ही नहीं क्योंकि दुनिया में स्मॉल पॉक्स रहा ही नहीं। आप समझ रहे हैं? तो इसीलिए डेंजरस, मतलब खतरा बहुत ज़्यादा है। अफ्रीका में लगभग साढ़े अट्ठारह सौ केसेस आए, तेरह डेथ्स हुई।
अमेरिका में हम देखते हैं कि तीन डेथ्स हुई, यूरोप में 826 केसेस है, तीन डेथ्स हुई। सबसे ज़्यादा जो अफेक्टेड रीजन है जैन, जैन से जनवरी, ये तीन देश जो है वो रहे हैं। अब MPOX की अगर बात करें तो ये वेस्ट अफ्रीका में ओरिजिनेट होता है। ये देखिए, ये डेंजरस है, फेटेलिटी रेट वन परसेंट है, लेकिन ये बहुत तेजी से फैलता है, यानी कि सौ में से एक ही इंसान मरेगा, लेकिन भाई अगर मौत हो रही तो डेंजरस है। सबसे बड़ी बात यह है कि आपके पूरे शरीर पे जो है वो दाने हो जाते हैं। क्लेड वन जो है उसका फेटेलिटी रेट टेन परसेंट है, जो कि डेंजरस है। तो ओमिक्रॉन का केस जो है वो फेटेलिटी रेट था वो जीरो पॉइंट सेवन परसेंट था। क्लेड वन का जो फेटेलिटी रेट है वो दस परसेंट के करीब है, आप समझ सकते हो। तो ये जो न्यू क्लेड है MPOX का ईस्टर्न डीआरसी में, ये बहुत ज्यादा डेंजरस है। और क्योंकि ये अफ्रीका के बाहर मिला, अब देखिए क्या है ना कि अगर कम केसेस मिले तो चल जाता है, लेकिन इतने ज्यादा केसेस मिले, केस क्या होता है कि जब वायरस पकड़ता है तो वो जब आपको वायरस पकड़ेगा तब आपको पता नहीं चलेगा, तब तक आप कितने लोगों को ट्रांसमिट कर चुके होंगे। जब आपको पता चलता है ना तो बहुत देर हो गई होती है, आप समझ रहे हो। तो मंकी पॉक्स जैसे स्मॉल पॉक्स होता है ना, उसी तरीके का है ये, स्मॉल पॉक्स, चिकन पॉक्स, ठीक है ना। इंक्यूबेशन पीरियड जो है मतलब वही के सात दिन तक रहता है, सात से चौदह दिन, मतलब आपको पता ही नहीं चलेगा सात से चौदह दिन क्या हो सकता है। ये पांच से इक्कीस दिन यानी कि लगभग लगभग एक महीने तक भी हो सकता है मैक्सिमम, कि आप सबसे मिल रहे हैं, सबके साथ खाना खा रहे हैं और आपको पता ही नहीं आपको कि आपको MPOX है, और फिर फीवर आता है, आप समझ रहे हो। जब ये सब हो जाएगा आपको फीवर रहेगा और उसके तुरंत बाद तीन दिन बाद हमें देखते हैं कि पूरे बॉडी में रैशेस डेवलप होना शुरू होते हैं। सबसे पहले ये आपके चेहरे पे होंगे और उसके बाद other parts of the body यानी कि पूरे शरीर पे फैल जाएंगे। जो स्किन इरप्शन है, जो दाने हो जाते हैं पूरे शरीर पे ना, और उसको आप खुजला भी नहीं सकते, वो दो से चार हफ्ते में होते हैं, ठीक है ना। अब सबसे बड़ी दिक्कत ये है कि ये जो आपके दाने टाइप के होते हैं ये पेनफुल होते हैं, इट बिकम्स पेनफुल, इनमें फ्लूइड भर जाता है और उसके बाद पस। तो ये एक ऐसी डिजीज है ना जो बहुत ही ज्यादा डेंजरस है, बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, ये चीज है। अब बच्चे तो ये सह नहीं सकते, तो इसीलिए ज्यादा जो डेथ के केसेस है वो बच्चों में हमको देखने को मिले हैं। तो बिल्कुल स्मॉल पॉक्स की तरह, स्मॉल पॉक्स में हालांकि जो मोर्टेलिटी थी वो थर्टी परसेंट थी, ज्यादा कंटेजियस था और ज्यादा सीवियर था, ठीक है ना। मंकी पॉक्स में जो क्लेड वन है उसकी दस परसेंट तक, बट एक से चार परसेंट तक बेसिकली रहती है, लेस कंटेजियस है, लेकिन फिर भी कंटेजियस तो है। इस तरीके का कुछ हमको देखने को मिलता है मंकी पॉक्स, राइट। तो इन्फेक्शन वही नाइनटीन फिफ्टी एट में सबसे पहले आया था, जब दो आउटब्रेक हमको इसको देखने को मिले थे उन्नीस सौ सत्तर में डीआरसी में, और उसके बाद फिर you know जब ये हुआ तो एक स्मॉल पॉक्स को खत्म करना है, क्योंकि बहुत अफ्रीका में जितनी बीमारियां पहले अफ्रीका से ही आ रही हैं। खैर ऐसा नहीं है, क्योंकि अल्टीमेटली जो मेन कैरियर है वो यूरोप रहा है इतिहास में।
डब्ल्यू एच ओ ने बताया कि चार कॉन्टिनेंट के पंद्रह देश अभी तक मंकी पॉक्स के केसेस आ चुके हैं, ठीक है, जिसमें सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक और सबसे ज्यादा अफ्रीका में Congo, Gabon, Cameroon, Liberia, Sierra Leone, South Sudan, Benin, Africa में यूके, इजराइल, सिंगापुर, अमेरिका, भारत और पाकिस्तान में भी हमको ये देखने को मिला है। देखिए पाकिस्तान में ये क्यों इतना खतरनाक है, क्योंकि हेल्थ सिस्टम वहां का बहुत अच्छा नहीं है। अब जिस बंदे को हुआ है उसने पता नहीं कितनों को फैला दिया हो, कितनों के साथ रहा हो वो, आप समझ सकते हैं। और वो बहुत जल्दी फैलेगा क्योंकि ये एक हाईली पॉपुलस नेशन है पाकिस्तान, ठीक है। तो वायरस जानवरों में ही रहता है, प्राइमेट्स और रोडेंट्स में, लेकिन कई बार ये एनिमल्स से पीपल में आ जाता है, लोगों में, मतलब जानवरों से लोग में आ जाता है। फिर इंसान से इंसान जो है वो वायरस स्प्रेड होता है और बेसिकली इसमें रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट एक बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं, ठीक है। मंकी पॉक्स जो है वो ट्रांसमिट होता है कि जब कोई भी इन्फेक्टेड पर्सन जो है वो मान लीजिए जैसे बॉडी फ्लूइड है या लाइजन है, उसकी अगर कांटेक्ट में आया तो फिर उसको मंकी पॉक्स हो सकता है। ऐसा नहीं है कि बहुत जल्दी हो जाएगा, अगर आप दूर हो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आप उसके बिल्कुल क्लोज कॉन्टैक्ट में हैं तो आपको हंड्रेड एंड टेन परसेंट होगा वो। अब उसने खांसा, छींका, वो भी अगर आप अगल बगल खड़े हो तो भी ठीक है। तो एनिमल्स जैसे बाइट कर लिया, स्क्रैच कर लिया, बुश मीट अगर आपने सही से नहीं खाया, human to human transmission possible है, बट थोड़ा सा कम है, बट फिर भी होता है, ठीक है ना। तो ये चीज़ है। तो इस तरीके के केसेस जो है वो हमको देखने को मिलते हैं और ये मैंने बताया ना कि बहुत ही डेंजरस होता है, बहुत ही ज़्यादा, राइट। तो सिम्टम्स की अगर बात करते हैं तो वही fever, headache, muscle ache, back ache, exhaustion जो सब में होते हैं। लिम्फ नोड्स आपके जो है ना, स्मॉल पॉक्स में लिम्फ नोड आपके स्वेल नहीं होते हैं, लेकिन यहाँ पे आपके लिम्फ नोड जो है वो फूल जाते हैं, राइट। तो इसीलिए अब कई बार क्या होता है ना कि मंकी पॉक्स को चिकन पॉक्स के साथ कंफ्यूज कर लिया जाता है, बट मत करिए, ये अलग है। Monkey pox, chicken pox, measles हालांकि सेम फैमिली के हैं, ठीक है ना, स्केबीज, सिफिलिस, बट ये अलग है, इसकी मेडिसिन अलग है। खैर मेडिसिन तो कुछ होती नहीं है इसकी बेसिकली। तो सेम वायरस जो होता है ना, सेम फैमिली ऑफ वायरस, उसी को बिलोंग करता है, बट सिम्टम्स इसके थोड़े माइल्ड है, राइट, ये चीज़ है। और अगर आप देखिए, मान लीजिए कि बहुत ही सीरियस केस हुआ तो आपके चेहरे पे, हैंड, चेस्ट, जेनिटल्स, इन सब पे जो है वो लाइसेंस डेवलप हो जाते हैं। क्लेड वन स्ट्रेन जो है वो सेंट्रल अफ्रीकन कॉन्गो में सर्कुलेट हो रहा है और उसका फेटेलिटी दस परसेंट तक है। ओके, तो ये सब हम ऑलरेडी बात चुके कर चुके हैं। प्रिकॉशन क्या लें भाई, सबसे पहले अगर आप अफ्रीका जा रहे हैं तो थोड़ा सा ध्यान रखें, हाइजीन मेंटेन करें। देखिए कोई भी वायरस ना आपके मुंह से गुजरेगा, मुंह, नाक, तो कभी भी अगर ऐसा कुछ हो, ठीक है, तो हमेशा एक चीज़ याद रखें कि जो ये वायरस है जो आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, मतलब अपना हाथ साफ रखें, बहुत ही ज़्यादा हाइजीन मेंटेन करके चलें, राइट। डायरेक्ट कॉन्टैक्ट जो है उसको अवॉइड करें। हाई रिस्क एक्टिविटी जैसे multiple sex partners, casual sex, उसको अवॉइड करें। एनिमल और जो अगर मान लीजिए कि आप बुश मीट खा रहे हैं तो थोड़ा सा इसको ध्यान से लें, और जैसे ही आप आएँ तो फिर you know doctor को आप you know सीख करें, राइट। तो ये चीज़ है। वैक्सीन क्राइसिस है, डब्ल्यू एच ओ ने वैक्सीन मैन्युफैक्चरर को इन्वाइट तो किया है कि भाई फटाक से वैक्सीन बनाइए, क्योंकि देखो यार अब वैक्सीन की ज़रूरत है, कोविड कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन तुरंत बनाई, और ऑलरेडी एक स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन बन गई है, चिकन पॉक्स की भी है, तो दिक्कत नहीं है, ठीक है। मतलब पॉक्स वेरिडे, क्योंकि ये आज के डिजीज नहीं है, बहुत पुराने हैं, सौ साल पुराने हैं, तो इन सबकी वैक्सीन जो है ना वो ऑलरेडी बनी हुई है, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, तो ज्यादा टाइम नहीं लगेगा बनने में, लेकिन जब तक टाइम लगेगा तब तक हो सकता है दिक्कत हो जाए। बेवेरियन नॉर्डिक ने पंद्रह हजार डोजेज जो है वो अफ्रीकन कंट्रीज को डोनेट किया है जाइन्यूस की, है ना। हालांकि बहुत ही कम है ये, क्योंकि एक करोड़ डोजेज अभी चाहिए इसको कंट्रोल करने के लिए, बट ठीक है, अब बोला है पंद्रह अगस्त को कि we are actually ready to produce up to ten million doses of vaccine, कोई दिक्कत नहीं है, दो हज़ार पच्चीस तक हम प्रोड्यूस करके इसको खत्म कर देंगे। एल सी सिक्सटीन है, ये जापानीज बच्चों में दी जाती थी उन्नीस सौ सत्तर में। क्लिनिकल ट्रायल्स जो है उसको पैसे दिए जाते हैं, पूरी दुनिया फंड करती है ये, ताकि बच्चों और लोगों को बचाया जा सके जो कि एक्सपोज्ड है इस वायरस को लेकर। और ऑर्गेनाइजेशन जो है वो भी न्यू एमआरएनए वैक्सीन को you know develop कर रही है, ठीक है ना। MPOX है उसके रिलेटेड वायरस जैसे स्मॉल पॉक्स हो गए। रिंग वैक्सीन वैक्सीनेशन स्ट्रैटेजी की बात करें तो ये बहुत सही है, क्योंकि स्मॉल पॉक्स और एबोला आउटब्रेक्स को इसने कंट्रोल किया है। तो जैसे जैसे मंकी पॉक्स जो है वो बढ़ रहा है, साइंटिस्ट जो है बेस्ट वैक्सीन अप्रोच है। नाइनटीन सिक्सटीज़ में बीस वेस्ट अफ्रीकन कंट्रीज जो है उसने स्मॉल पॉक्स एलिमिनेशन प्रोग्राम जो है वो लॉन्च किया था, U S A I D and C D C support. Initial emphasis वही था कि मास वैक्सीनेशन हो। मास वैक्सीनेशन में अच्छा वैक्सीनेशन रेट था, कोई दिक्कत नहीं थी, तो कवरेज जो था वो थोड़ा सा कम था। और जो ओगोजा प्रोविंस है उन्होंने इस कोर्स को बदला, स्मॉल पॉक्स इरेडिकेशन को, बोला कि भाई ये ज़रूरी है। अब आप ये समझिए कि देखिए क्या हुआ कि एक तरीके से ये ये जो एपिडेमिक है, मतलब ये जो बीमारी ना फैलती गई, ठीक है, और बहुत ज़्यादा ज़रूरी था कि जहां जहां ये बीमारी जा रही है उनके केसेस को सर्वेलेंस में लिया जाए, तभी तो आउटब्रेक को कंट्रोल किया जा सकेगा। तो दिसंबर उन्नीस सौ छाछठ में ओगोजा आउटब्रेक जब हुआ, जो नाइजीरिया में शहर है, प्रोविंस है, वहां पे स्मॉल पॉक्स बताया गया, ठीक है। उसके बाद फिर सर्वेलेंस सिस्टम बना और बाद में पता चला नहीं ये स्मॉल पॉक्स नहीं है, ठीक है, actually it is monkey pox. अब रिंग वैक्सीन कैसे काम करती है? रिंग वैक्सीनेशन में सर्वेलेंस कंटेनमेंट स्ट्रैटेजी होती है, कुछ नहीं होता इसमें। सबसे पहले तो आपको सर्विलांस पे रखना होता है हर किसी को। एक भी केस आया पकड़िए, कहां कहां गए थे बेटा उन सबको पकड़िए, ठीक है, सारे कॉन्टैक्ट को पकड़िए, वैक्सीन ठकाठक फटाफट लगाइए और जितने भी कॉन्टैक्ट्स हैं उन सबको लगाइए, ठीक है ना। तो ये स्ट्रैटेजी कोविड में भी हमने अपनाई और इबोला और स्मॉल पॉक्स को तो ये बहुत बढ़िया रही, ठीक है ना। तो वही है कि कॉन्टैक्ट्स ऑफ कॉन्टैक्ट्स, ठीक है, कि यहां पे सबसे पहले जो केस है उसको पकड़ो, कहां कहां पे तुमने कॉन्टैक्ट किया, फिर इन कॉन्टैक्ट्स ने किसको कॉन्टैक्ट किया। तो ऐसे ही जो है वो कोई भी एपिडेमिक को कंट्रोल जो है वो किया जाता है। तो मंकी पॉक्स वायरस में यही स्ट्रैटेजी जो है वो काम करेगी। लेकिन एक चीज जरूरी है कि ये बहुत डेंजरस है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.